दोस्तों NFT का क्रेज़ तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, पर यहाँ पे एन को लेते हुए हमेशा एक दिक्कत होती है कि यार एन एफ टीज ट्रस्टवर्दी हैं कि नहीं है। तो यहाँ पर शार्क टैंक की जानिब से यहाँ पर एक रेफरेंस है। शार्क टैंक के जो one of the Shark Tank के जो जजेस हैं उनके थ्रू एंडोर्स्ड एक एन एफ टी यहाँ पर हम बात करेंगे। इसका नाम है Geisha tea house. Different concept है। ऑलरेडी इसके ऊपर रिटर्न अच्छे खासे लोगों को मिल चुके हैं जिन्होंने प्रीवियस मिंटिंग में पार्टिसिपेट किया था। तो इस प्रोजेक्ट के बारे में आपको डिटेल में बताएंगे कि कैसे इसका जो अभी करंट मिंटिंग खुला हुआ है इसमें पार्टिसिपेट करके आप इसके एनएफटी से अच्छा खासा रिटर्न ले सकते हैं और काफ़ी सारी दिलचस्प बातें करेंगे जिससे आपको इस पर्टिकुलर एनएफटी आर्ट वर्क के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हैं तो अभी के अभी जो है सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल का हिस्सा बनिए, बिल्कुल मुफ्त है, कोई कॉस्ट नहीं है। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, ताकि इस तरह के मूल्यवान कंटेंट बनाने के लिए हमको और ज़्यादा मोटिवेशन मिले। तो क्या तो क्या कॉन्सेप्ट है, गीशा क्या है और ये टी हाउस क्या है? गीशास जो हैं दोस्तों वो बेसिकली जापानीज डांसर्स को कहते हैं, जो आपने कुछ फिल्मों में देखा भी होगा। ये परफॉर्मर्स होते हैं जो अक्सर वेल्दी टी हाउस में, जो इनका ट्रेडिशन है कि पहले जैसे आजकल स्टारबक्स है वैसे जापान में टी हाउस हुआ करते थे, जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा मिनिस्टर्स और बिजनेसमैन अपनी डिस्कशंस के लिए, अपने बिजनेस के लिए आते थे। और ये जो गीशाज हैं ये दो तरह के काम करती थी, एक तो डेफिनेटली परफॉर्म करके मनोरंजन करती थी और दूसरा इन्फॉर्मेशंस को इधर से उधर ले जाने में इनका बहुत महत्वपूर्ण काम होता था, खबरी हुआ करती थी। इसको मैंने बहुत सिंपल भाषा में आपको हिंदी में समझाने की कोशिश की है। तो गीशा जो है काफ़ी ब्यूटीफुल डांसर्स हैं, परफॉर्मर्स हैं, तो उसके ऊपर इन्होंने बेसिकली उसके ऊपर पूरी कलेक्शन बनाई है। तो गीशाज अलग अलग तरह की गीशाज को इन्होंने यहाँ पे क्रिएट किया है, एन एफ टीज़ बनाए हैं। और एक अलग कॉन्सेप्ट है, जैसे कि आप जानते हैं एन एफ टीज़ में डिफरेंट चीज़ें हमेशा ज़्यादा अच्छा काम करती हैं। और आइसिंग ऑन द केक क्या है यहाँ पर, केविन ओलेरी, <coughs> आप इस चेहरे को जानते हैं, स्टार शार्क टैंक जो है यूएस के, ये परमानेंट जज हैं, हमेशा उसमें हिस्सेदारी करते हैं, काफ़ी वेल्दी आदमी हैं। और ये जो है इसकी अगली मिंटिंग का इनॉग्रेशन कर रहे हैं, जो इसका इवेंट है चौदह फरवरी को nine A M E S T पे, उसके जो इनॉग्रेशन के ये चीफ गेस्ट हैं और पूरा वेबिनार ये जो है कंट्रोल करेंगे, होस्ट करेंगे वेबिनार, और जो फिजिकल इवेंट भी है, जो जो लोग फिजिकल इवेंट में जाके अटेंड कर सकते हैं। तो अगर आप मिंटिंग में नहीं भी हिस्सा लेना चाहते तो भी ये डिस्कॉर्ड के थ्रू आप लाइव इसको सुन सकते हैं और उनकी विजन समझ सकते हैं कि वो क्यों इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं। और हमारे जैसे छोटे यूज़र्स के लिए तो सिंपल सी एक चीज़ है दोस्तों कि जो इनका रोड मैप है अगर वो हम समझें तो पास्ट में इनके एन एफ टीज़ ने ऑलरेडी अच्छा रिटर्न दे दिया है। तो बिना किसी देरी के दोस्तों इनके रोड मैप को समझते हैं और देखते हैं कि आगे आने वाले टाइम में इनके एन एफ टीज़ पे कैसा रिटर्न आएगा। तो सबसे पहले आपको एक्सेस कार्ड मिलेगा, अगर आप एक एन एफ टी खरीदते हैं तो आपको एक्सक्लूसिव लॉन्च पैड्स में एक्सेस मिलेगा। और साथ ही साथ गेशा ने डिसेंट्रलाइज्ड माना के ऊपर एक प्लॉट खरीदा है जहां पे उन्होंने एक चाय की दुकान बन-, बनाई है क्योंकि टी शॉप है, और उसके ऊपर वर्चुअल टी हाउस के अंदर आपको डिसेंट्रलाइज्ड में विजिट करके अपने एन एफ टीज़ को वहाँ पर डेमोन्स्ट्रेट करने का मौका मिलेगा, ताकि लोग आगे जाके आपके एन एफ टी को खरीद के देखकर वहाँ से खरीद सकें। तो इमेजिन एक वर्चुअल शॉप है, I am assuming कि आपको डिसेंट्रलाइज्ड के बारे में पता है, वहाँ पर एक शॉप है, जहाँ पे आपके सारे आर्ट्स जो है लिस्टेड होंगे, लोग वहाँ से खरीद सकते हैं। आगे आने वाले टाइम में ये लोग अपना एक रेयर स्टोर लॉन्च करेंगे, जहाँ पर क्या होगा, आप अपने एनएफटीज को डेकोरेट कर सकते हैं, जो भी आपने गेशा कैरेक्टर खरीदा है उसको आप डेकोरेट कर सकते हैं, और वो जो है they will try to bridge a gap between the virtual world and real world. कैसे कि जो आप प्रोडक्ट खरीदेंगे वो आपको डिलीवर भी होंगे। आगे आने वाले टाइम में ये लोग एक माइको नाम का एनएफटी लॉन्च करेंगे, जिसके आपको फ्री एयर ड्रॉप्स मिलेंगे अगर आप एनएफटी गेशा एनएफटी के होल्डर हैं। और साथ ही साथ जिस जो भी मिंटिंग के थ्रू गैस बर्न वगैरह होगी, उस बर्न का एक बड़ा हिस्सा जो है ये प्रमोशन और मार्केटिंग में यूज़ करेंगे, ताकि प्लेटफॉर्म के बारे में अवेयरनेस जनरेट हो और एनएफटीज के जो होल्डर्स हैं उनको खरीदार प्राप्त करने में, खरीदार ढूंढने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो ये दोस्तों करंट <clears throat> इनका रोड मैप है, काफ़ी सॉलिड रोड मैप है। आने वाले समय में इस करंट रोड मैप के बाद जो आने वाला रोड मैप टू डॉट है उसके बारे में भी एक फटाफट से स्नीक पिक कर लेते हैं। ये लोग they are planning to launch a Hanamachi fund. Hanamachi fund जो है बेसिकली वो एक इन्वेस्टमेंट फंड है जो नए इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने में हेल्प करेगा Geisha Tea House community के लिए और उनके एनएफटीज को शोकेस करने के लिए। ओकुलस जो कि एक ए आर बेस्ड डिवाइस है उसके ऊपर भी ये लोग लॉन्च करेंगे अप, अपने एनएफटी को। और फाइनली जो है गीशा को आप फ्यूचर में स्टेक करके और N F Ts air drop के तौर पे पा, पा सकते हैं। तो ये भी एक अच्छी फीचर है। तो all and all high quality N F T है जिसकी मार्केटिंग टीम जो है वो काफ़ी सीरियस है इस बात के लिए कि आपके आने वाले एन एफ टीज़ को अच्छा रिटर्न मिले। और यही कारण है कि पास्ट में अगर आप देखें जो इस समय जो एन एफ टी निकला, सेल निकली हुई है उसका जो फ्लोर प्राइस उन्होंने रखा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट इथीरियम, और जो इससे पहले प्राइवेट सेल जो अभी चल रही है इस समय उस पर प्राइस है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव फाइव। तो डेफिनेटली अगर आप प्राइवेट सेल में हिस्सा लेते हैं तो ऑलरेडी आपको साठ सत्तर परसेंट रिटर्न मिल सकता है। पर अगर हम इसके ऑलरेडी ढाई हज़ार आइटम्स का जो मिंटिंग पहले हो चुका है उसके फ्लोर प्राइस को देखें तो उसका floor price already zero point one one Ethereum है। तो अगर आप इसको कंपेयर करें zero point one one five Ethereum को प्राइस को compare to the private sale जो इस समय चल रही है तो ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा है। और अगर आप पब्लिक सेल में भी हिस्सेदारी करेंगे तो भी आपको पॉइंट ज़ीरो अट्ठासी से पॉइंट ग्यारह होने में आप लगा लीजिए हिसाब की ऑलमोस्ट चालीस पचास पर चालीस परसेंट के करीब का रिटर्न जो है वो यहाँ से भी मिलेगा अगर आप पब्लिक सेल में भी हिस्सेदारी करते हैं, जो बारह फरवरी को खोल रही है। बारह फरवरी तक बाय द वे जो है आप प्राइवेट सेल में हिस्सेदारी कर सकते हैं। और हिस्सेदारी लेने के बाद अगर आपको एनएफटी मिलता है भी तो आप हॉडल क्यों करें, तो उसके लिए जैसे मैंने आपको कहा था इनका अल्फा ग्रुप है वो कैसे है कि अगर आप एक से चार एन एफ टीज हैं आपके ऊपर तो आपके पास, तो आप कोई पासू कोईपासू ग्रुप का हिस्सा हिस्सा बनते हैं। तो वो बेसिकली उनको सारे बेसिक राइट्स मिलते हैं, पर उनमें से दस रैंडम जो होल्डर्स हैं उनको एक एक्साइटिंग गिफ्ट मिलेगा हर साल। अगर आप पाँच से आठ एन एफ टीज़ होल्ड करते हैं <coughs> तो आप ब्रोंजू ग्रुप में पार्टिसिपेट करते हैं, जो basically bronze way of saying in Japanese है। तो उनको बेसिक फ़ायदों के साथ एक रैंडम होल्डर को जो है वो uh, uh, एक एक्सक्लूसिव एयर टाइम मिलेगा to speak to the founders and और yearly Geisha tea house gift card जो है वो सभी होल्डर्स को मिलेंगे। तो वहाँ पे जो है दस होल्डर्स को, यहाँ पे जो गिफ्ट है वो हर एक होल्डर को मिलेगा। uh, अगला जो है वो नौ से चौदह एन एफ टी होल्डर्स को शिरूबा पास मिलेगा। ये आप वेबसाइट पे जाके बाय द वे खुद विजिट कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि हम में से कोई भी जो है एक या तीन चार से ज़्यादा एन एफ टीज़ लेने वाला है। तो अगर आप अगर आप बड़े वेल हैं जो इस चैनल को फॉलो करते हैं या अगर आपकी कोई ऐसी स्पेसिफिक रुझान है तो आप डेफिनेटली खुद जाके डिटेल में पढ़ सकते हैं। मेरा मानना है कि मैं तो एटलीस्ट एक से ज़्यादा एन एफ टीज़ इतना रिस्क मैं लेने वालों में से नहीं हूँ। आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से चाहें तो इन एक्सक्लूसिव हॉडल मॉडल में हिस्सेदारी करके जो है बड़े फ़ायदे उठा सकते हैं। बट मेरा पर्सनल फीडबैक ये है कि मुझे वो बड़े फ़ायदे कुछ ज़्यादा एक्साइटिंग लगे नहीं। बट बहरहाल मैं आपके ऊपर छोड़ूंगा कि आप अपनी चॉइस चाहते हैं। समरी समरी यही है कि एक एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है जिसके आर्ट एंड क्राफ्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है, पास्ट में रिटर्न प्रूवन है, फ्लोर प्राइस बहुत कम है। अगर मैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव एथेरेम का अभी का रेट मानूँ तो आप ये मान लीजिए कि ये पाँच परसेंट ऑफ एथेरेम कितना हुआ इस समय, तीन लाख रुपए का, ढाई लाख का एथेरेम है तो उसका पाँच परसेंट करीब दस बारह हज़ार रुपये के आसपास जो है वो प्राइस है। प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है और प्राइस की अप्रिसिएशन भी ज़्यादा है और बड़े नाम जुड़े हुए हैं। शार्क टैंक के केविन ओलेरी ने ज़्यादा क्रिप्टो प्रोजेक्ट से अपना नाम जोड़ा नहीं, तो इन्होंने अगर चूज़ किया तो इसका मतलब मैनेजमेंट और टीम काफ़ी सॉलिड है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चॉइस कीजिए, मार्केट में बहुत सारे एन एफ टीज़ अवेलेबल हैं, अपनी रिसर्च के बेसिस पर अपना, अपना इन्वेस्टमेंट कीजिए। और पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, लाइक करना मत भूलिए। जय हिंद।